आपकी सांवली स्किन है और इस चीज़ पर आप थोड़ा सा स्पेशल दिखना चाहते हो, आपको मेकअप नहीं आता है, फाउंडेशन की तरफ नहीं जाना चाहते हो, सिर्फ हाथों से नॉर्मल सा मेकअप करना चाहते हो जो देखने में भी अच्छा लगे और कोई ये ना बोले अरे यार कितना मेकअप करके बैठी है, है ना। तो आज मैं सिंपल आपको वही बताऊंगी। सबसे पहले हमेशा की तरह अपनी स्किन को अच्छे से प्रिपेयर करिए, यानी कोई भी मॉइस्चराइज़र या फिर दस रुपए की फ्रूट क्रीम लगा लीजिए और उसको एक से दो मिनट तक के लिए छोड़ दीजिए ताकि वो आपकी स्किन में सेट हो जाए। इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ पॉन्ड्स की बीबी क्रीम, ठीक है। आप हमेशा फेयर एंड लवली या कोई भी नॉर्मल क्रीम रोज़ लगाते हो ना, लेकिन अगर आप थोड़ा सा स्पेशल दिखना चाहते हो और चाहते हो कि मेकअप पता भी ना चले तो B B C C cream best option होता है। आप चाहो तो फेयर एंड लवली में भी मिला के लगा सकते इसको। और मेरी ऑल टाइम फेवरेट है पॉन्ड्स की हो गई, गार्नियर की। गार्नियर की बहुत अच्छी है, वो बिल्कुल लाइट वेट है। अगर आप उसको लगाओगे ना तो आपके फेस पे ग्लो सा आएगा, तो बहुत अच्छी, आप वो भी ट्राई कर सकते हो। लैक्मे की थोड़ी सी हैवी हो जाती है, तो अगर आपको थोड़ी सी हैवी चाहिए, थोड़ा सा कवरेज चाहिए तो आप उसे भी ट्राई कर सकते हो। तो बस सिंपल से डॉट डॉट करके आपको पूरे फेस पर अप्लाई करना है और उसके बाद जैसे मैं लगा रही हूँ सेम ऐसी लगा लेना है। बस क्या करना है, ज़्यादा रगड़ना नहीं है, बहुत ज़्यादा रगड़ेंगे ना तो वो अजीब लगेगा। हल्के हल्के हाथों से स्मूथली आपको घुमाना है। अब जब आप लगाओगे तो आपको ऐसा लगेगा यार बहुत ज़्यादा नहीं, धीरे धीरे आप अच्छे से जब इसको सेट करोगे ना तो वो आपकी स्किन में बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी। बस आपको अपने स्किन टोन के अकॉर्डिंग लेना है। शेड मुझे याद नहीं है क्योंकि इतनी सारी चीज़ें हो जाती ना तो याद नहीं रहता है, तो मैं लिंक दे दूँगी, लिंक के थ्रू आप देख लीजिएगा, ठीक है। बहुत दिन के बाद मेकअप भी कर रही हूँ ना तो उतना याद नहीं, वरना पहले तो हमेशा याद रहता था ये शेड है इसका उसका जो भी है। तो अब हमें नेक पे भी लगाना है ताकि फेस और नेक हमारा बिल्कुल सेम दिखे। तो इस तरीके से आपको लगा लेना है। थोड़ी देर थोड़ी देर के बाद ये थोड़ा सा डल भी होता है, जैसा दिख रहा है ऐसा नहीं रहेगा, थोड़ी देर के बाद ये डल भी होगा, ठीक है। अब जो मेरा ऑल टाइम फेवरेट अगर आपकी सांवली स्किन है तो मेबलिन की तरफ आप जाइए, सांवली नहीं है तो भी मेबलिन इतना अच्छा कॉम्पैक्ट है यार, बहुत अच्छा। अगर आप इसको ट्राई करोगे ना तो आप इसके दीवाने हो जाओगे, मतलब मेरा ऑल टाइम फेवरेट है बस। तो आप एब्रो पेंसिल ले सकते हो। अब यहाँ पे मैंने एक किसका एब्रो पेंसिल ही मंगाई, बट ये मैं ऑनलाइन मंगाई हूँ, तो ये डेढ़ या दो सौ रुपये में मुझे दो मिली थी, दो सौ रुपये में दो मिल गई थी, यानी हंड्रेड रुपये रुपये की एक थी। तो बहुत अच्छी है। जब भी एब्रो को सेट करिए एक्स्ट्रा मत जाइएगा, हमेशा मैं बोलती हूँ अगर आपको नेचुरल मेकअप दिखाना है, ऐसा ना लगे भूत वाला, तो आप बिल्कुल आपकी एब्रो जैसी है वैसी सेट करने की कोशिश करिए, बहुत ज़्यादा ओवर सेट मत करिए वरना थोड़ा सा फिर अजीब दिखने लगता है। पर्सनली मुझे नहीं पसंद है कि अलग से आप शेप दिखाओ, आपकी एब्रो जैसी नहीं है। आप कोशिश करो कि एक एब्रो पेंसिल की हेल्प से आप अलग सा दिखाओ, जैसे लिप्स पे और एब्रो पे बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं बट मुझे नहीं अच्छा लगता। बाकी आपकी अपनी अपनी पसंद होती है, आप कर सकते हो, है ना। तो बस यहाँ पे हमने काजल लगा लिया। काजल शायद मैंने एलेटीन या ब्लू हेवन का लगाया है। अब हम लिप लाइनर लगा रहे हैं। अगर आप लिप लाइनर नहीं ट्राई करते हो तो ट्राई करना। बीच में मैं नहीं करती थी बट जब से करने लगी ना, इससे बहुत अच्छा लिपस्टिक का शेड आता है। और यहाँ पे मैंने दो लिपस्टिक ली है, दोनों मेरी जो है वो लोकल मार्केट की है। आप चाहो तो ऑनलाइन में देखूँगी, ऐसा कोई शेड हो तो लिंक दे दूँगी। <laughs> दोनों को मिक्स मैच करके लगा ली हूँ। बाबू इतना परेशान किया कि मेरे गले पे ही आके बैठ रहा है, मतलब <laughs> क्या बोलूँ मैं। तो बस दोनों ही लिपस्टिक को अच्छे से हम लगाएंगे और सेट कर लेंगे। बस अगर आप इतना रखना चाहते हो तो आप इतना मेकअप रख सकते हो। अगर आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा पसंद है तो आप आगे जाइएगा, वरना फिर आप क्लोज़अप तो आप देख ही चुके हो, है ना। मैंने एक आई पैलेट लिया है, वो थोड़ा सा शिमरी शेड है। इससे क्या होगा, आज आप ब्लशर और हाइलाइटर का भी काम करेगा, टाइम भी बचेगा, प्लस आपको अलग से ब्लशर और हाइलाइटर लेने की ज़रूरत नहीं, आप आई पैलेट से ही ऐसा कुछ कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद मैंने एक ऑरेंज हल्का स्किन टोन का आई शेडो लिया है, जो फिंगर की हेल्प से लगा रही हूँ। अच्छा, ये मैं मेकअप इसलिए बता रही हूँ ना हाथों से, ताकि हर कोई इसलिए कर सके जो मतलब ज़्यादा ब्रश की ओर नहीं जाता है, जिसको ब्लेंड करने में प्रॉब्लम होती है, उसके लिए ये ट्रांजिशन शेड मैंने इसलिए लिया। कोई भी आप जब शिमर शेड लगाते हो ना तो उसका जो एग्जैक्ट जो होता है ना लुक, वो समझ में आता है। अगर आप डायरेक्ट अप्लाई करते हो तो उतने अच्छे से ये खिलकर नहीं आता है। क्योंकि मैंने जब ये दो तीन बार ट्राई किया ना तो मुझे बहुत अच्छा लगा, तो मुझे लगा ये आप लोगों के साथ मुझे शेयर करना चाहिए। पहले मैं भी ऐसे डायरेक्ट अप्लाई करती थी, बट थोड़ा थोड़ा दिमाग लगाती रहती हूँ ना कि अच्छा ऐसे करने से ज़्यादा अच्छा होता है। तो जो चीज़ें करती हूँ आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ, ठीक है। अभी मैं लाइनर की तरफ भी नहीं जा रही हूँ, फेसेस कनाडा का मैं काजल ले रही हूँ और उसी से लाइनर लगा रही हूँ। अच्छा, आपके साथ भी ऐसा होता है जब भी आप मेकअप वगैरह करते हो तो आपके फेस पे कहीं लाइनर या मस्कारा लग जाता है, तो आप परेशान मत होइए। ये देखिए मेरे ये गलती से लगा, बट बट मैंने इसको कैसे निकाला है उसकी मैं अलग से वीडियो बना ली हूँ, मतलब इसको निकालने की। इसमें मैंने कहा ऐड करूँगी ना तो बहुत लेंथी हो जाएगी, तो मैं इसको आराम से ईज़िली निकाली हूँ और मेरे फेस पर देखिए पता भी नहीं चल रहा है कि काजल लगा था और बहुत अच्छे से लग गया था। तो वो भी वीडियो मैं इसके बाद ही शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। तो यहाँ पे मैंने साड़ी पहन ली है, साड़ी मैंने ली है मीशो से, बहुत अफोर्डेबल यार, सिक्स हंड्रेड की साड़ी है। ज्वेलरी भी ऑनलाइन है और ये ब्लाउज़ भी ऑनलाइन है। इस साड़ी का ब्लाउज़ नहीं है क्योंकि इतना टाइम नहीं था कि मैं सिलवा सकूं, बट इस साड़ी के साथ बहुत ही अच्छे से जा रहा था। तो अभी ये देखिए मेरा पूरा फाइनल लुक। यहाँ पे मैं भूल गई थी कि मैं बैंगल्स ही नहीं डाली हूँ, बाद में मुझे याद आया अरे मैंने तो बैंगल्स ही नहीं डाले। तो अच्छा लुक कैसा लग रहा है आप लोग बताइएगा। इस तीज पर आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत सिंपल बहुत सोवर मेकअप है, बहुत अच्छा भी लगेगा, ठीक है। सो वीडियो पसंद आई हो। अच्छा, जब भी मैं वीडियो शूट करती हूँ ना, मैं आपको बता दूँ तो मैं लाइट में नहीं शूट करती हूँ क्योंकि मुझे बहुत गर्मी सी लगती है, बाबू आ जाता है, रिंग लाइट गिरा सकता है। तो फिर जब मैं क्लोज़अप दिखाती हूँ ना तो लाइट में दिखा देती हूँ ताकि अच्छे से आपको एग्जैक्ट समझ में आए, ठीक है।
सो चलो मिलते हैं एक वीडियो के साथ। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिएगा। और हाँ, Instagram पे बहुत अच्छी अच्छी सी मैं रील्स भी बनाई हूँ, तो मेरे Instagram pritimakeupofficial पे जल्दी से जाइए और फॉलो कीजिए, ठीक है। तो अभी बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों के साथ मैं शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि अभी थोड़ा सा फोकस कर रही हूँ फिर से, ठीक है। तो आप लोग कमेंट कीजिएगा आप लोगों को किस तरह की वीडियो देखना पसंद है।